हमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिज से हारदिक स्वागत है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो द्वारा जानने वाले हैं खोया प्यार पाने का उपाय टोट का मंत्रा इन ही हिंदी तो दोस्तों अगर आप भी अपने बिछड़े प्यार को अपने जिंदगी में वापिस राना चाहते हैं तो हमारी आज की वीडियो को लाज तक जरूर देखें और देखने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे सके तो दोस्तों अगर आप भी हमारी आज की वीडियो दुवारा खोया प्यार वापिस पाने का टोटका अपने बिछड़े प्यार को वापिस कैसे पाएं खोये प्यार को वापिस पाने का मंत्रा उपाय तरीका जानना चाहते हैं तो हमारी आज की वीडियो को लाज तक ज दोस्तों जैसे कि सभी जानते हैं प्यार एक ऐसा सब्द है जिसे सभी प्यार करते हैं प्यार एक ऐसी बावना है दोस्तों जिसे सब महसूस करना चाते हैं एक ऐसी सचाई दोस्तों जिसे सब पाना चाते हैं दोस्तों अगर इनसान की जोली प्यार से बरी हो तो वह बड़ी स बड़ी मुसीबत को भी जेल सकता है लेकिन वही प्यार जब वैक्ति से रूट जाता है या उसे दूर चला जाता है तो मानो बहारों का मुसम भी पत्जड नजराने लगता है ऐसे में उसकी जिंदगी मानो बोज बन जाती है वही जिंदगी से निरास हो जाता है दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा ही कुछ गठ रहा है आपका प्यार भी आपको छोड़ कर चला गया है आपसे बात नहीं करता या किसी दूसरे के चक्र में पढ़ गया है तो हमारी आज की वीडियो दोस्तों आपके लिए ही है दोस्तों इस वीडियो में आपको कुछ उपाई और मंतर बताने जा रहा है दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि आपको दतूरे का बीज लेना है उसे नारियल के साथ पीस लेना है अब इसमें आपको कपूर का पावडर और सहद मिला लेना है इस मिश्रन से प्रती दिन तिलक करना है आपको आपने खोई प्यार को वापिस पाने के लिए प्रात्न करनी है दोस्तों दूसरा उपाई है गुरोचन में आपको केला मिलाना है त्यार मिश्रन को लगाना है दोस्तों आपने अपने सर के उपर इस लेप के विहार करने से दोस्तों आपके अंदर इतनी अकर्षन शक्ती बढ़ जाएगे कि आपका खोया प्यार आपको फिर से वापिस मिल जाएगा दोस्तों अगर पति-पत्नी में प्यार कम हो गया है, पत्नी अपने खोई प्यार को पाने के लिए भी यह उपाय कर सकती है दोस्तों पतनी अपने पती से नजर बचाकर अपने पती की थाली में से कुछ बोजन उठाकर अपने थाली में और अपने वाला बोजन अपने पती के थाली में रख सकती है ऐसा करने से भी आपका प्यार वापिस आ सकता है खोया प्यार वापिस माने के टोटकों में से एक ये टोटका भी बहुत परिभावशाली मानने गए है प्रियांगू और राई आपको लेना है अभी से अभी मंतरीत करना है आपको ही मंतर से अभी मंतुरित किये हुए इन चीजों को आपने खोए हुए प्यार के अपर उसकी नजर बचा कर डाल देना है ऐसा करने से वो आपके वश में हो जाएगा अगलो पाई जानते हैं आपका प्यार जो कपड़ा पहनता है उसमें से किसी भी कपड़े को आपने लेना है इस टोटके या उपाई को अजमाने के बाद आपका प्यार आपके वश में हो जाएगा लाश्ट उपाई जानते हैं यह टोटका भी आप करके अपना प्यार वापिस ला सकते हैं आपका साथी आपसे रूट गया है आप प्यान नहीं देता तो आप श्टोटके को भी अपना सकते हैं जो बहुत ही प्रिभावी माना गया है खोया प्यार वापिस पानी के तरीके में यह एक टोटका माना गया है कोई भी अमोश्य वाले दिन पीपल के दो पत्ते तोड़ लेने हैं अब काजल से एक पत्ते के उपर अपने प्यार का नाम लिखना है इस पत्ते को उसी पेड के निचे आपको दबा देना है और उस पर कोई बारी पत्तर रख देना है ताकि वे उड़े नहीं अब लाल सिंदूर लेकर दूसरे पत्ते पर भी आपको आपने प्यार का नाम लिखना है इसे अपने घर ले जाना है चट के उपर आपको उल्टा रख कर वैसे पत्तर रख कर दबा देना है ताकि उसको कोई देखे नहीं या और उठे नहीं यह करिया दोस्तों आपको लगा तारी किस दिनों तक करनी है और बगवान से प्रातना करनी है कि आपका प्यार जल्दी से वापिस लोटाई ऐसा करने से आपका प्यार वापिस आजाएगा तो दोस्तों आशा करता हूँ कि जो वीडियो में मैंने आपको टोटके मंतर बताए गए है वो आपको जुरूर समझाए होंगे अगर आपको कहीं पर कोई दिक्त परिशान नहीं आती है तो आप हमारे दिये गए नंबर पर संपरक कर सकते हैं हमारे दूसरी वीडियो से जुड़ने के लिए आप हमारे डिसक्रिप्सिन बॉक्स में जाकर दिये गए लिंक पर कलिक करके दूसरी वीडियो से भी जुड़ सकते हैं वीडियो को लाच तक देखने के लिए बहुत भू धन्यवा